खबर है यूपी के गोशी से जस्थानिय तहसील छेत्र के गोठा गाम निवासी एक व्यक्ति को तहसील के अधिकारियों ने अपनी करस्थानी दिखाते हुए मुलित गोशित कर दिया और सुनियोजित ढंग से उस व्यक्ति की जमीन को दूसरे के नाम अंकित कर दिया वही राजस्था विभाग की अजीवो गरीब कारस्थानी छेत्र में चर्चा का विशय बनी हुई है आपको बता दे कि मिली जानकारी के अनुसार यह पता चला है कि घोसी तैसील छेत्र के गोठा गाउन निवासी हबीब उल्ला पुत्र हफीज की गाउं में ही एक एकड़ जमीन है और पलेदारी कर अपने परिवार का पेट पालता है दिसंबर 2020 में राजसु विभाग के करमचारियों ने हबीब उल्ला को मुरित गोशित दिखाते हुए जमीन को गोठा गाउं के ही निवासी दो सगे भाईयों अब्दुल हाई और अब्दुल अलीम के नाम हवाला देते हुए दर्ज कर दिया वही खतौनी में अंकित आदेश में लिखा गया है कि आवेदन के तहट धाराप 33 उत्तर परदेश राजस्व सहीं तबरित तक हबीब उल्ला पुत्र हफीज का नाम निरस्त कर उनके स्थान पर अब्दुल हाई और अब्दुल अलीम पुत्र गण मोहमद इलियास गोठा क नाम आदेश का अनुपालं करते हुए कंप्यूटर पर खतौनी में चड़ा दिया गया समा सेवियों की मदद से हभी गुल्ला कलेक्टरेट पहुंचा जहां जिला अधिकारी के वहां पर मौजूद ना रहने पर उसने मुख्य राजस्व अधिकारी हंसराज यादव को अ पुर किर्किट में व्यक्ति के जिंदा रहते हुए भी राजस्व अभिलेकों में नाम गायब कर दिया इस संबंद में उप जिलादिकारी डक्टर सी एलसोंकर ने कहा कि घटना को संग्यान में लिया जाएगा और टीम गटित कर जाच की जाएगी इस प्रकरण में शामिल की हमारे दूसरे नाम चड़गा था जिलादिकारी तो किया था हुआ कि घटना की तो आप कहा कि ऍसकी घोषित कर दिया घट उ तो आपने इसकी गुहार कहां कहां लगाई मौत गए थे कहां किसके SDM की SDM की देखती रहिए डीबी भारती समचार नजर हर खबर पर